क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो tenth pass, twelfth pass, any graduate pass candidate बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। सभी राज्यों के कैंडिडेट जो है यहाँ पर अलाउ हैं। चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन और सारी चीज़ें समझ लेते हैं कैसे जो है आवेदन करना है, पे स्केल क्या रहेगा, एज क्या कही गई है, क्वालिफिकेशन क्या है हर पोस्ट के लिए। तो आवेदन करने के लिए आप लोगों को नवोदय विद्यालय समिति रिक्रूटमेंट एनटीए की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जो है आना है। वहां पर आप लोगों को step by step apply for online registration, fill online application form, pay examination fees, ठीक है। तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं 30 अप्रैल तक। अब देख लेते हैं विज्ञापन, पोस्ट देख लेते हैं, पे स्केल और अपर एज लिमिट, साथ में क्वालिफिकेशन। तो आप देखते जाइए किसमें आप आवेदन कर सकते हैं। फीमेल स्टाफ नर्स की जो vacancy है तो इसमें बीएससी ऑनर्स इन नर्सिंग में मांगा गया है या regular course in BSc nursing, बिल्कुल आवेदन आप कर पाएंगे। लेवल सेवन के अकॉर्डिंग 44,900 से लेकर 1,42,400 तक जो है सैलरी रहेगी। 35 ईयर तक के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की जो vacancy है तो इसमें जो है पे स्केल लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग मिलेगा। 23 से 33 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। बिल्कुल ये Permanent sarkarinaukri है। क्वालिफिकेशन जो है केवल स्नातक मांगा गया है और तीन साल का अनुभव आपका कहीं पर भी एडमिनिस्ट्रेटिव का है, financial matter in central government या ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन का है तो बिल्कुल अप्लाई कर दें। ऑडिट असिस्टेंट की जो vacancy है तो इसमें एज लिमिट 18 से लेकर 30 वर्ष है। सभी पोस्ट में जो है उम्र अलग है और पे स्केल भी अलग है, ठीक है। तो इसमें लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। बीकॉम वाले आप आवेदन कर सकते हैं, केवल बीकॉम ग्रेजुएशन पास। उसके बाद जो है काफी अच्छी जो है vacancy है जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर की, लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी, बत्तीस साल उम्र रखी गई है। मास्टर डिग्री यहाँ पर चाहिए, ठीक है। हिंदी वाले जिन्होंने मास्टर डिग्री हिंदी से किया है या जिन्होंने मास्टर डिग्री इंग्लिश से किया है, अगर हिंदी से किया है तो इंग्लिश आपने कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है। अगर आपने इंग्लिश से मास्टर डिग्री किया है तो हिंदी आपने जो है कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है अपने डिग्री लेवल पर, तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। या फिर आपने हिंदी या इंग्लिश दोनों में से किसी भी सब्जेक्ट के साथ जो है मास्टर डिग्री किया है और हिंदी मीडियम या English medium as a compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट और एज the medium, माध्यम भी आपका हिंदी में रहा है या इंग्लिश में रहा है, बिल्कुल आवेदन करें। बहुत सारे ऑप्शन है इसके अंदर और ये जो पोस्ट है काफी अच्छी थी। लीगल असिस्टेंट की जो vacancy है इसमें उम्र सीमा 23 से लेकर 35 ईयर है और लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। बेसिक पे ही आप देख लें 35,000 से भी अधिक है। यहाँ पर जो है डिग्री इन लॉ में आपका मांगा गया है, तीन साल का जो है वो आपके पास अनुभव होना चाहिए। तो जो ऐसी vacancy है जहां पर कोई भी अनुभव नहीं मांगा गया है वहां पर बिल्कुल आप आवेदन कर सकते हैं। अब हिंदी और इंग्लिश में मास्टर डिग्री जिन्होंने किया है जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर के लिए आवेदन करें। ऑडिट असिस्टेंट में जो है केवल बीकॉम मांगा गया है, ठीक है, और फीमेल स्टाफ नर्स के लिए तो जिनमें अनुभव मांगा गया है, आपके पास अनुभव नहीं है तो और भी जो पोस्ट हैं वो आप देख लें, क्योंकि ऐसी जो job है ये अपॉर्चुनिटी जो है वो हर समय नहीं मिलती है। स्टेनोग्राफर की जो vacancy है लेवल फोर के अकॉर्डिंग सैलरी है, 18 से 27 वर्ष उम्र है, इसमें केवल ट्वेल्थ पास। स्किल test जो है जिसमें डिक्टेशन होगी, ठीक है। कंप्यूटर ऑपरेटर की जो vacancy है लेवल फोर के अकॉर्डिंग और 18 से 30 वर्ष है उम्र। क्वालिफिकेशन जो है बीसीए किया है या बीएससी कंप्यूटर साइंस या आईटी से किया है या बीई या बीटेक कंप्यूटर साइंस या आईटी से किया है तो बिल्कुल आवेदन करें। कैटरिंग सुपरवाइजर की जो vacancy है इसमें 35 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन जो है वो bachelor degree in hotel management. तो ये नॉन टीचिंग स्टाफ की vacancy है, टीचिंग स्टाफ की बिल्कुल जल्द ही देखने को मिलेगी, लेकिन मुझे लगता है कि जब तक टीचिंग स्टाफ की नहीं आती है तो यहाँ पर भी जो है आवेदन करें, जहाँ बिल्कुल अनुभव नहीं मांगा गया है, केवल ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन लेवल पर या मास्टर डिग्री के बेस पर जो है आप लोग इस पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं, तो आवेदन बिल्कुल करना चाहिए। जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की हेडक्वार्टर एंड आरओ कैडर, तो इसमें जो vacancy उम्र सीमा 18 से 27 वर्ष है, लेवल टू के अकॉर्डिंग या सैलरी रहेगी। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। इंग्लिश टाइपराइटिंग जो है 30 वर्ड पर मिनट और हिंदी टाइपराइटिंग 25 वर्ड पर मिनट यहाँ पर कहा गया है। जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की जो vacancy है तो जिसमें 18 से 27 वर्ष ही जो है उम्र है और ये जे एन वी कैडर है, ठीक है, ये ध्यान में रखना। तो इसमें भी जो है क्वालिफिकेशन वही है, ट्वेल्थ पास, 30 word per minute English typewriting and 25 word per minute Hindi typewriting. Next जो है इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर की है, 18 से लेकर 40 वर्ष उम्र है, टेंथ पास कैंडिडेट, आईटीआई इसमें सर्टिफिकेट आपके पास चाहिए। लैब अटेंडेंट में आप देख लें, 18 से 30 वर्ष जो है उम्र है और टेंथ पास कैंडिडेट, केवल टेंथ पास, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट जो है वो भी आपका लेबोरेटरी टेक्निक इसमें होना चाहिए, या फिर ट्वेल्थ जो है आपने साइंस स्ट्रीम से किया है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी डिप्लोमा डिग्री नहीं चाहिए। मल्टीटास्किंग स्टाफ, जहां कहीं पर भी जो है आप आवेदन नहीं कर पा रहे हैं तो 18 से 30 वर्ष तक उम्र सीमा है मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए। पे स्केल जो है 18,000 बेसिक पे है और 56,900 तक जो है सैलरी रहेगी। इसमें केवल टेंथ मांगा गया है और कुछ भी नहीं मांगा गया। आयु सीमा में छूट जो है यहाँ पर एस सी एस टी कैटेगरी को 5 साल की है, ओबीसी 3 साल की है और मल्टीटास्किंग स्टाफ में जो है वो 5 साल की है, जो भी nvs के नवोदय विद्यालय संगठन के जो है पहले से ही एम्प्लॉयज हैं। पर्सन विद डिसेबिलिटीज, इनको भी जो है छूट है, एस सी एस टी कैटेगरी को 15 साल की, ओबीसी 13 साल की और जनरल कैटेगरी 10 साल की छूट है, ठीक है। पीडीएफ फाइल जो है काफ़ी बड़ी है, 32 पेजेस की है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को जो रिजर्वेशन है वो भी दिया गया है। तो फॉर्म अप्लाई करेंगे जब आप, तो ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, उसके बाद अप्लाई करेंगे। मोड ऑफ सिलेक्शन कैसे रहेगा, तो एग्जाम रहेगा और इंटरव्यू रहेगा, ठीक है। और syllabus भी जो है वो बिल्कुल बताया गया है, एग्जाम सेंटर कहाँ होंगे, तो सिटी स्टेट यहाँ पर दिए हुए हैं। एग्जामिनेशन की जो स्कीम है वो हर पोस्ट की अलग अलग है, हर पोस्ट की अलग अलग दी हुई है, जिसे आप जो है देख लेंगे जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप ये पूरी पीडीएफ फाइल पढ़ के और उसके बाद जो है अप्लाई करेंगे। ये जो है मेन वेबसाइट का लिंक है। यदि आप अप्लाई करेंगे तो आप लोगों को एनटीए की जो मेन वेबसाइट है उस पर जाना है, N V S dot N T A online dot in. यहाँ पर जो है स्टेप टू APPLY ONLINE, ठीक है। तो सबसे पहले जो है रजिस्ट्रेशन करना है और उसके बाद जो है नेक्स्ट स्टेप, जैसे जैसे ये जो है बताया गया है उसी तरीके से जो है आप लोग अप्लाई करेंगे। फीस जो है देख लेते हैं, फीस यहाँ पर पोस्ट वाइज क्या लग रही है। फीमेल स्टाफ नर्स की जो एप्लीकेशन फीस है वन थाउजेंड, प्रोसेसिंग फीस फाइव हंड्रेड है, टोटल जो है फिफ्टीन हंड्रेड है। पंद्रह सौ रुपये जो है यहाँ फीमेल स्टाफ नर्स की जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी के लिए है, ठीक है। बाकी जो है S C S T P W B D के लिए जो है वो फाइव हंड्रेड रुपीज जो है प्रोसेसिंग फीस है, एप्लीकेशन फीस नहीं है। Assistant section officer, audit assistant, junior translation officer, legal assistant, stenographer, computer operator और बाकी जितनी भी पोस्ट हैं सभी के लिए जो है एप्लीकेशन फीस फाइव हंड्रेड है, प्रोसेसिंग फीस फाइव हंड्रेड है, तो वन थाउजेंड रुपीज है जनरल, ईडब्ल्यूएस एंड ओबीसी के लिए। एस सी एस टी या पीडब्ल्यूबीडी के लिए कोई फीस नहीं है एप्लीकेशन फीस। यहाँ पर जो है केवल फाइव हंड्रेड रुपीज जो है आप लोगों की प्रोसेसिंग फीस ही लगेगी, ठीक है। बाकी जनरल इंस्ट्रक्शन जो है वो आप पढ़ लेंगे। Only Indian nationals are eligible to apply, तो किसी भी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है नवोदय विद्यालय समिति नोटिफिकेशन चेक करने के लिए, और इसमें आप लोगों को एडवर्टीजमेंट जो देखना है ये जो फाइव नंबर पर है इसे आप देखेंगे, notification for direct recruitment drive 2024 for various non teaching post of headquarter and RO and JNV cadre in NVS, 15 मार्च 2024 का है। और जैसे ही टीचिंग स्टाफ की Permanent vacancy आती है बिल्कुल वीडियो के माध्यम से आप लोगों को समय पर ही जो है बताया जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.